हेलो एजुकेटर्स, कैसे आप सभी? स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Cyber Hub पे। जी हाँ दोस्तों, और आज हम बात करने वाले हैं newly launch maxhub Android 11। काफी इंतजार के बाद maxhub का पैनल अब मार्केट में आ चुका है। इंस्टॉलेशन इसकी हो चुकी है, वीडियो बनाने का टाइम नहीं लग पाया था। देखो वो आ गया। <laughs> जी हाँ दोस्तों, Android 11 maxhub 75 inch, 86 inch, 65 inch available अब हो चुका है। आप लेना चाहते हैं आप बिल्कुल ले सकते हैं। क्या चेंजेस आए हैं एंड्रॉयड 8.0 से और एंड्रॉयड एंड्रॉयड 11.0 में? तो काफ़ी खुशी, क्योंकि काफ़ी दिन बाद स्टॉक आया है और काम करने में भी अब मज़ा आता है, क्योंकि बहुत सारे टीचर्स वेट कर रहे थे कि कब maxhub आएगा, और maxhub अब आ चुका है एंड्रॉयड 11 में। तो सबसे पहले अगर हम बात करें क्या चेंजेस आए हैं इसमें, बिल्कुल प्राइस भी खुल के जैसे हम पहले बात करते थे, टू द पॉइंट बात। अगर हम इसका यूजर इंटरफेस देखें तो सेम वैसा ही है जैसे पहले वाले में था। ब्राइटनेस, सॉरी, आप यहां से चेंज कर सकते हैं एंड्रॉयड पे और विंडोज पे। और अगर बात करें ब्राइटनेस, ये वही चीजें हैं जो maxhub 2020 से एफए में देता हुआ आ रहा है, और कुछ नहीं है, कुछ नया नहीं है अब, लेकिन थोड़ा सा नया आया है। क्या नया आया है आइए देखते हैं। पहले आइकन्स भी वही हैं, यहाँ पे भी आइकन, यहाँ पे बस एक आइकन ज्यादा है। अगर बात करें किस बात की, तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेटिंग की, जो सबसे मेन पार्ट है। स्पीकर की भी बात करेंगे हम, टेंशन नहीं लेने का। और अगर हम बात करें इसकी सेटिंग की, पहले हमारी जो पैनल की एफ ए सीरीज की जो सेटिंग आती थी वो एक नॉर्मल छोटे बॉक्स में पॉपअप में आती थी, लेकिन अब जैसे आप सेटिंग ओपन करते हैं पूरा बॉक्स खुल जाता है। WiFi, ethernet, hotspot, Bluetooth, VPN, Samba, सब कुछ सेम वैसे ही जैसे आप पहले इंटरनेट कनेक्ट करते थे वैसे ही अब इंटरनेट कनेक्ट करेंगे। जैसे पैनल पहले अपना हॉटस्पॉट बनाता था, अभी भी वैसे ही हॉटस्पॉट बनाता है। क्वालिटी नहीं चेंज हुई है, बढ़ गई है। सेकंड, अगर बात करें पर्सनल की, वही सेम वॉलपेपर, पहले भी वॉलपेपर इसमें स्टिल आते थे, डायनेमिक्स आते थे। स्टिल मतलब कोई भी इमेज वगैरह कुछ भी। डायनेमिक्स पे अगर हम बात करेंगे तो मूवेबल, वो आप कुछ भी लगा सकते हैं इस टाइप का। ये टीचिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा नहीं है जो मैं बता रहा हूं, स्पीकर, वॉलपेपर, बट ये सेल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है, क्योंकि अब हम भी अपने डायनेमिक्स चेंज कर रहे हैं।
आइए बात करें स्क्रीन सेवर की। जी हाँ, अब आप इसमें स्क्रीन सेवर लगा सकते हैं। क्या आपके पैनल में है स्क्रीन सेवर? नहीं। स्क्रीन सेवर में बात करें, इसमें हमारे पास तीन मोड दिए गए हैं। सबसे पहला है क्लॉक। अगर आप क्लॉक पे लगाएंगे स्टार्ट नाउ, मैं आपको दिखा देता हूं, एक क्लॉक आ गई जिसमें आपका प्रॉपर टाइम दिखा रहा है कि कितने बजे हैं। टाइम ठीक नहीं है, कर लेंगे, कोई इशू नहीं है। सेकंड, अगर हम बात करें कलर्स की, wow what a beauty sir. यही एक पहचान होती है क्वालिटी की, स्टैंडर्ड्स की, जो एक कंपनी मेंटेन करती हुई आ रही है और आगे भी मेंटेन करती रहती है। ये वो प्रोडक्ट है जो काफ़ी रिसर्च के बाद, काफ़ी मेहनत के बाद और इसके अंदर काफ़ी चेंजेस के बाद ये आपके पास आया है। सेकंड, अगर बात करें लैंडस्केप की, आप जाएं डेमो लेने तो पूछिएगा क्या आपके पैनल में स्क्रीन सेवर है? I miss you, you know that. आप यहां से screen saver never, 15 minutes, 19 minutes, जो भी आप चेंज करना था चाहें वो आप कर सकते हैं। बात करें इनपुट एंड आउटपुट की, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं, touch sounds, output setting, speaker, line out, same वही है, HDMI format, 3840, 4K panel है, 60 हर्ट्ज है, बहुत बेसिक है। ये वही पैरामीटर्स हैं जो पहले से आए थे। एप्लीकेशन, कौन कौन सी एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल्ड है, प्री इंस्टॉल्ड है, वो आप देख सकते हैं। इसके अंदर कोई भी एपीके फाइल हो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। आप ये ना पूछा करें कि सर प्ले स्टोर है कि नहीं है। भाई गेम नहीं खेलना, ये पैनल है, पढ़ाना है। आप इसको पढ़ाने के लिए ले रहे हैं, टीवी देखने के लिए नहीं ले रहे हैं। 2 लाख रुपए का आप टीवी लेंगे। सिस्टम की अगर हम बात करें, date and time, date and time आप सेट कर सकते हैं। Language and keyboard, English language रहेगी क्योंकि एंड्रॉयड में आप हिंदी डालेंगे फिर पंगे रहेंगे। कीबोर्ड आपका कैसे आ रहा है, वर्चुअल कीबोर्ड, वो सारी चीजें इसमें प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो फीचर्स में ज्यादा चेंजेस नहीं है, वही चेंजेस है, बस थोड़ा सा अपग्रेड कर दिया गया क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहने लगे थे हमारे पास एंड्रॉयड 9 है, ये है, तो एंड्रॉयड 11 अब आया है। और आप ये चीज़ देखिएगा कि जितने भी अच्छे ब्रांड्स हैं जिसमें क्वालिटी है, उनके एंड्रॉयड 11 बहुत बाद में आए हैं क्योंकि उन्होंने रिसर्च किया, उन पैरामीटर्स को समझा और उनको चेंजेस करके लाए हैं। अगर हम बात करें एंड्रॉयड में, चार जी बी रैम, बत्तीस जी बी स्टोरेज है, 7.93 यूजेबल है, जो मतलब कि इसके अपने हार्डवेयर वगैरह कोई भी हम एंड्रॉयड डालते हैं 11 उसकी है। और थर्टी टू जी बी में से जो 7.93 आपका मैथ्स बहुत अच्छा है, हमने सुना है, माइनस कर लीजिएगा, जो बचा वो आपका फाइल्स वगैरह स्टोरेज में काम आएगा। थर्टी टू जी बी स्टोरेज है, आप इसमें एक्सटर्नल हार्ड डिस्क दो टी बी, चार टी बी कुछ भी लगा के अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं। ये मत कहिएगा कि अब इसमें चौंसठ जी बी कब आएगा, ये कंपनी है सर, ऐसा नहीं है कि जो दिल करा वो लगा दिया।
आई प्रोटेक्शन मोड पहले भी था, अभी भी है, बस अब थोड़ा सा सामने आ गया है डिस्प्ले में। ऑटोमेटिक बैकलाइट फंक्शन एक पहले भी था जो टीचर्स को नहीं समझ में आता था। जब आप एंड्रॉयड यूज करते हैं और जब आप उस पर लिखना स्टार्ट करते हैं तो लाइट उसके ऑटोमेटिकली डिम हो जाती है और जैसे आप दूर जाते हैं वो ऑन हो जाती है। इसको कहते हैं ऑटोमेटिक बैकलाइट। पिक्सल शिफ्ट्स है, जो पहले था वो अभी भी है। स्क्रीन लॉक पासवर्ड, आप पासवर्ड इस पे लगा सकते हैं, फिर भूल जाना, फिर हमें फोन करना और फिर हम पासवर्ड रीसेट इसका तोड़वाते हैं। Email, startup shutdown, credential setting सब सेम है। एक नई चीज जो आई है एडमिन का पासवर्ड। अब इसके अंदर आप अपने यूजर्स बना सकते हैं कि जैसे मेरे पास तीन यूजर हैं तो मैं तीन यूजर, या फिर मैंने अपने आप को इसमें एडमिन बना लिया। एडमिन मैं इसमें करूंगा, एडमिन का एक वो बन जाएगा अकाउंट, उसके अंदर मैं H D M, H D M I C E C, consumer electronic, electronic control, मतलब अगर मैं इस डिस्प्ले को सी ई सी, एक एच डी एम आई से दूसरी एच डी एम आई, तीसरी एच डी एम आई, मतलब कि ये जितने भी ब्रांडेड स्पैन होते हैं या फिर ब्रांडेड टीवी होते हैं, उन सब में सी ई सी कंट्रोल होता है। जब ये सारे एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगे तो एक रिमोट, सिंगल रिमोट, चाहे वो इसका हो चाहे वो किसी टीवी का हो, वो सबको कंट्रोल करेगा। ये होता है H D M I C E C. Clone, pen drive clone, debug वगैरह। किसोक मोड अगर की हम बात करें तो किसोक मोड एक एडमिन का राइट होता है कि वो पर्टिकुलर पैनल पे या पर्टिकुलर किसी मोबाइल में, ये एंड्रॉयड का एक फीचर है कि वो एक पर्टिकुलर एक फाइल ऐप को रन कर सकता है या सेलेक्टेड फाइल्स को रन कर सकता है, उसको सारा एंड्रॉयड रन करने की जरूरत नहीं है। पंगे मत लेना पैनल का, भाई साहब समझ में नहीं आएगा कई बार, तो ठीक कैसे करें। लीगल इंफॉर्मेशन, एंड्रॉयड 11 पेश करते हैं maxhub Android 11। Android 11 है, बिल्ड नंबर अगर हम बात करें तो इसमें डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा, ये kernel service, legal information, developer option में जाएंगे तो कुछ नहीं, इसकी फाइल, सोर्स फाइल और वो है। अब एक चीज इसमें क्या है कि पहले हम ना इधर से यूं स्वाइप करते थे, नीचे नीचे ऐसे स्वाइप करते थे, वहां से हम इसको कट कर देते, लेकिन अब वो ना स्वाइप वाला ऑप्शन बंद हो गया है। अब उसकी जगह क्या आ गया है, आप देखेंगे ना ये रहा बैक का ऑप्शन, यहां से आप बैक आ जाएंगे। अगर आप दोबारा सेटिंग्स या कुछ भी ओपन करेंगे, फाइंडर वगैरह, आपको बैक आना है, आप यहां से बैक आ जाएंगे। मतलब कि अब आपको एक बैक का ऑप्शन इसमें मिलेगा जिसमें आप इसको यूज कर सकते हैं।
पहले की तरह एंड्रॉयड में सेम सब कुछ वही, कुछ खास नहीं, जो खास था वो मैंने आपको बता दिया, बस एंड्रॉयड 11 आया है। पहले इसमें 20 टच पॉइंट्स थे, अब इसमें 40 टच पॉइंट्स हैं। हार्डवेयर थोड़ा सा एक्स्ट्रा है। अगर मैं आपको बताऊं बोर्ड का नंबर, कौन सा बोर्ड है, टच का नंबर, टच कौन सा है, आप यकीन मानेगा आप नहीं समझ पाएंगे। वो सिर्फ एक बेचने का या पागल बनाने वाली बात है कि मेरे पैनल में ये वाला बोर्ड लगा है। टच और इसका रिस्पॉन्स टाइम पहले से इम्प्रूव हुआ है। हम कह रहे हैं भाई, हम एक बार जो हम कह देते हैं वो हम कह देते हैं। बात करें ऑप्शन की, stop watch, light, picture and picture पहले भी था, स्प्लिट स्क्रीन है, आप स्क्रीन को स्प्लिट कर सकते हैं, 60-40, 70-30, 50-50, आप इसको स्प्लिट कर सकते हैं। चार स्क्रीन एक बार में आप लगा सकते हैं। पुराना फीचर्स वही से स्क्रीन को कैसे स्प्लिट करना है, बस उसमें क्या होता था पुराने वाले में बाय डिफॉल्ट पोजीशन दे देता आपको कहाँ सेलेक्ट करना है। इसमें आपका स्प्लिट स्क्रीन है। पैनल maxhub का पैनल विद ओपीएस के साथ आता है। अब आप बोलेंगे ओपीएस की जरूरत नहीं है, तो भाई आपकी मर्जी है, हम नहीं कुछ बोलेंगे, हम तो ओपीएस के साथ ही देंगे। नोट 5, इजी नोट 5, दोनों सॉफ्टवेयर इसके अंदर हैं। आ, बात करें अगर हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2016 हम इसमें इंस्टॉल करके आपको देते हैं, एडोब रीडर इसमें डाल के देते हैं, दोनों सॉफ्टवेयर इसमें इसके साथ हैं लाइफ टाइम लाइसेंस के साथ। विंडो 10 एंटरप्राइज है। और अगर हम बात करें इसके प्रॉपर्टीज की, तो पहले आई फाइव एट्थ जनरेशन आता था, अब आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन आता है। जनरेशन का फर्क आया है। पहले एट जी बी रैम थी, आज भी एट जी बी रैम है। पहले भी one twenty eight G B S S D थी, आज भी one twenty eight G B S S D है। एक्सपेंडेबल है, आप एक्सपेंड कर सकते हैं, डिपेंड करता है आपके यूज पे। अरे मैं सीरियस रहूंगा, दैट्स ऑल। आप लोगों का ज्यादा टाइम नहीं, बिल्कुल नहीं लेंगे। और ये एक एंड्रॉइड 11 का एक ओवरव्यू था, धीरे धीरे क्या था, और वन बाय वन हम इस पे छोटी छोटी वीडियोस भी बनाते रहेंगे कि कौन सा फीचर्स क्या है। एंड्रॉइड का अगर हम बात करें, नोट का सॉफ्टवेयर इसका वही है जो आप पहले से यूज करते आए हैं, एंड्रॉइड नोट, जो maxhub सीवीटी का अपना है, ओरिजिनल है। ऐसा नहीं है कि हमने किसी से कॉपी करके लिया, भले ही लोग कॉपी कर रहे हैं, बट हमारा वही जेन्युइन 2020 से जो हम आपको देते आए थे, ये वही फीचर्स हैं जो पहले से आप यूज कर रहे थे, जिसके लिए आप maxhub जाना जाता था, और ये maxhub आगे बढ़ चुका है। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है आप हमसे पूछ, सॉरी एक चीज रहेगी, स्पीकर की अगर हम बात करें, बारह बारह वोट के दो स्पीकर हैं। एक नॉर्मल छोटे रूम के लिए सफिशिएंट है। अगर आप ये चाहते हैं कि आप इसको मूवी थिएटर बना सकते हैं तो भाई हमसे नहीं बनेगा। हमारा पैनल टीचिंग के लिए है, आपको अच्छी क्वालिटी देने के लिए है, वो सब बाकी चीज़ों के लिए नहीं है। तो maxhub का पैनल अगर आप यूज़ करते हैं, आप नॉर्मल एक रूम में जो आपका बेडरूम है या फिर आपका एक बड़ा रूम, लिविंग रूम लगा लीजिए, अगर आप वहाँ पे यूज़ करते हैं तो स्पीकर मोर देन सफिशिएंट है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट ही होम थिएटर की है तो सर वो फुलफिल नहीं है। टू द पॉइंट, सीधी बात sagar के साथ, और कुछ भी नहीं है। अगर हम बात करें इसकी प्राइसिंग की तो प्राइसिंग 75 और 86 के आ चुके हैं और प्राइसिंग पहले से थोड़े से चेंजेस हैं, हाई गए हैं या पता नहीं मुझे लग रहा है, क्योंकि क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है। पहले इसका मॉडल आता था I seventy five F A, but अब इसका जो मॉडल आता है E seven five two zero C. जी हाँ, अगर हम इसकी बात करें ये वही Android 11 है। अगर हम 75 इंच की बात करें तो सर ये है सीधा सीधा हिसाब दो लाख बारह हजार चार सौ प्लस ट्रांसपोर्ट। और अगर बात करें 86 की तो भाई साहब ये है तीन लाख तेईस हजार छह सौ प्लस ट्रांसपोर्ट। ये जो प्राइस है वही कहानी, आपने मेरे से प्राइस लिया, मैंने ये दिया, किसी ने मेरे से 2000 दिया, किसी ने 3000 दिया, सर बिल्कुल देंगे, ले लो, मेरे से बार्गेनिंग मत करा करो। आप यकीन मानिए हम 10 में से 5 को बेच के खुश हैं, उनको सर्विस दे के खुश हैं। वजह क्या है कि वो ना खुद परेशान होते हैं ना हमें करते हैं। सर मेरे को ए ने पाँच हज़ार रुपये कम दिया, बी ने सात हज़ार रुपये कम दिया, आप कितने का देंगे? सर हमारा प्राइस ये फिक्स है, फिक्स है। हाँ दिल्ली में है हम ट्रांसपोर्टेशन छोड़ सकते हैं, दिल्ली से बाहर है तो ट्रांसपोर्टेशन वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है हम क्या लेंगे, बट ये हमारा प्राइस फिक्स है। सर्विस देनी है 24 आवर टेक्निकल सपोर्ट है वो हम देंगे, क्योंकि मैं हमेशा आपको ये कहता हूँ अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो मैं हूँ, मैं ये नहीं कहता कि आप कंपनी के टोल फ्री नंबर पे फ़ोन कीजिए, मैं हमेशा अपनी जिम्मेदारी लेता हूँ। तो क्योंकि बहुत सारे टीचर्स फ़ोन करते हैं, वो कहते हैं सर वो इतने का दे रहा, आप इतने का देंगे, तो नहीं सर हम नहीं देंगे, हम अपने प्राइस पे रहेंगे क्योंकि हम आपको सर्विस देंगे। तो ये है प्राइस की बात। अब अगर हम आगे बात करें पैनल का प्राइस बताया यार, सुबह सुबह पाँच बजे। <laughs> बट कोई बात नहीं, आपका फ़ोन उठता है, उठता रहेगा, टेंशन ना लीजिएगा। बीच में कभी कभार अगर नहीं फ़ोन उठता है तो कॉल बैक आपके पास आ जाता है, उसके लिए सॉरी। बट चीज़ें कई बार थोड़ी सी उलझी रहती हैं, बट हम कोशिश करते हैं हम सबको सर्विस दे पाएँ। फ्री वाली सर्विस बंद, अब नहीं देते हम, अब पेड सर्विसेज हैं। बाकी अगर किसी को maxhub के पैनल में स्टूडियो से रिलेटेड maxhub पीटीजेड या maxhub के प्रोडक्ट्स को लेकर अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें 24 आवर कॉल कर सकते हैं, हम आपके साथ रहेंगे। पैनल्स ऑलरेडी लग चुके हैं Android 11 के, काफ़ी लोगों ने लगा भी दिए हैं, हमने भी लगाए हैं, इसलिए थोड़ा सा लेट हो गए थे। तो ठीक है, उम्मीद करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब कोशिश करेंगे कि हम भी जल्दी जल्दी कुछ ना कुछ वीडियो बनाते रहें ताकि आपके जो डाउट्स हैं आपको परेशान ना होना पड़े। एक एक पॉइंट पे अलग अलग वीडियोस बनती रहेंगी। बाय, टाटा, राम राम।